चंद्रपूर नाकपूर के के आई एम एम किंग्सवे अस्पताल के जाने माने रिदय रोग विशेशक के डॉक्टर शैलेंद्र गंजेवार ने दावा की आए कि प्रदूशन का लोगों के दिल और फेफडों पर गंबीर प्रभाव पड़ता है अत्याधिक प्रदूशित चंद्रपूर से इलाज के लिए आने वाले रिदय रोग्यों की संख्या अनिजीलों की तुलना में अधिक है डॉक्टर गंजेवार गुरुवार को यहां किंग्सवे अस्पताल और श्री साइड डिवाइन के और मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल के सन्यूक तत्फधान में आयचित रिदय जाच शेविर में भाग लेने के लिए चंद्रपूर में थे शेविर के दोरान सौ से अधिक मरीजों के रिदय रो की जाच की गई निदान के बाद डॉक्टर गंजेवार ने लोगों को विशेश परामश दिया उन्होंने दावा किया कि उनके प्रयासों का उद्देश यह है कि सुनिश्चित करना कि सभी शेत्रों के व्यक्ति अपन खाना तार के तेल में पकाते हैं जिसमें अत्याथिक संत्रिप्त वसा होता है उन्होंने यह भी सहरा दी कि एक व्यक्ति के लिए आहार में तेल की खपत को आधा लीटर प्रती माह तक सीमित रखें और हर तीन महीने के बाद वेजिस तेल का सेवन करते हैं उसे गुनवत्त और हाट अटेक से काफी यंग लोगों के भी मौत हो रही है तो हमारा उद्देश है कि बीमारी को जल्दी पकड़ना है और इसको अच्छे से ट्रीक्मेंट देना है ताकि इमाजनसी न आए अभी तक हमने पचास पेशन देखे हैं कैम में और और पचास पेशन देखने के हम लोग उमिद रखते हैं करीबन दस पेशन्स के अंजिगराफी होनी है तो नो पॉफिट नो लास बिसिस पे अमने चलाया है ताकि इसका जन्ता को फाइदा हो और कल हमने प्रेश को नख करके इसके बारे में पत्रकार मित्रों को मने बताया था और उन्हें जो करेंगे और जिनको जरूरत है उनको फिर एंजोग्राफी की सलहा देंगे अंजोग्राफी में कुछ अगर निकलता है ब्लॉकेजेस और कुछ एंट्रप्लास्तिया बाइपास की आउसार होता है तो उसका भी हम लोग मार्गोशन करेंगे NBC News के लिए चंद्रपूर से सुनील तायरे की रिपोर्ट